आदाब, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, pal pal news के न्यूज़ रूम से मैं हूं आपके साथ नदीम अकरम। आज भारतीय जनता पार्टी के जितने भी दिग्गज नेता हैं वो फड़फड़ा रहे हैं और फड़फड़ा इसलिए रहे हैं क्योंकि जिस रियाज को लेकर के पूरे मुस्लिम समुदाय पर उंगली उठाने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी के नेता कर रहे थे, जब उस रियाज के कनेक्शन मिले तो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की तस्वीरें सामने आ गईं। और जब तस्वीरें सामने आई उससे पहले मीडिया में चल रहा था कि आतंकवादी कनेक्शन जुड़ा हो सकता है, आईएसआईएस से तार जुड़े हो सकते हैं, पाकिस्तान से इतनी बार जो है फंडिंग लेकर के आया है रियाज, पर वो तस्वीरें तो सामने आई नहीं। तस्वीरें सामने आई तो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के साथ, जिसमें गुलाब चंद कटारिया के साथ तस्वीर सोशल मीडिया पर रियाज की वायरल हो गई, तो किस तरीके से गुलाब चंद कटारिया फड़फड़ाने लगे हैं, उनके इस वीडियो पर नजर डाल लीजिए।
उदयपुर के उस क्रिमिनल का कोई हमारे साथ भी फोटो होने के बारे में बता रहे हैं। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी का सिद्धोत्तर से काम करता हूं, उदयपुर में एमएलए भी रहा हूं, मंत्री भी रहा हूं। भारतीय जनता पार्टी का अधिकृत अल्पसंख्यक मोर्चा भी है। इस फोटो में अल्पसंख्यक मोर्चे का इशाक चेन वाला कभी भारतीय जनता पार्टी के अल्पसंख्यक मोर्चे में कार्यकर्ता के रूप में रहा है, कार्यक्रम में भी रहा हूं और इसलिए अल्पसंख्यक मोर्चे के कार्यक्रम में मेरी उपस्थिति होना कोई गुनाह नहीं है। मैं उस कार्यक्रम में जरूर गया हूँ। अब उसमें कौन मेरे साथ फोटो में खड़ा हो जाता है, ये न तो मेरे हाथ में है न किसी के हाथ में है। और उसके बाद भी अगर किसी को ये लगता है कि उसके कारण से कोई अपराध हुआ है, तो मैं चाहता हूं कि मेरे खिलाफ भी एक आपराधिक मुकदमा दर्ज कराएं और उसमें अगर कोई कानून मेरे फोटो साथ होने को कानून में गुनाह मानते हैं तो मेरे खिलाफ कार्रवाई करें, मुझे इसमें कोई ऐतराज नहीं होगा। लेकिन जहां तक सवाल है अल्पसंख्यक मोर्चे के कार्यक्रम में जाना, ये भारतीय जनता पार्टी के काम करते हुए मेरा धर्म बनता है, मेरे लिए आवश्यक है, मैं करता हूं, आज भी जाता हूं, पहले भी जाता हूं।
तो दोस्तों आपने देखा, ये भारतीय जनता पार्टी के गुलाब चंद कटारिया हैं।
अब जब इनके साथ में तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हुई हैं तो मीडिया पूरी तरीके से खामोश है, वो इस पर बात ही नहीं करना चाहता। और अगर सपोज कीजिए किसी दूसरी पार्टी के साथ या कांग्रेस के नेताओं के साथ एक तस्वीर खासतौर पर रियाज की वायरल हो जाती तो गोदी मीडिया अपने सर पर आसमान उठा लेता और दौड़ना शुरू कर देता कि देखिए किस तरीके से रियाज को फंडिंग कर रहा था कांग्रेस सरकार। पर यहां भारतीय जनता पार्टी से कनेक्शन सामने आए हैं और जब भारतीय जनता पार्टी से कनेक्शन सामने आया है तो गोदी मीडिया साइलेंट मोड पर चला गया है और खुद ये अब सफाई देते हुए भारतीय जनता पार्टी नजर आ रही है कि हम तो किसी भी सभा में जाते ही हैं, किसी ने अगर कोई फोटो ले ली तो हमारा इसमें क्या कसूर। अगर एनआईए को लगता है कि हम कसूरवार हैं तो हम पर कार्रवाई करें, हम पूरी तरीके से तैयार रहेंगे। अगर कोई दूसरी पार्टी या कोई दाढ़ी या उर्दू नाम वाला मिल जाता तब गुलाब चंद कटारिया खामोश बैठते। भारतीय जनता पार्टी के नेता जो अब सफाई पे सफाई पेश करते हुए दिखाई दे रहे हैं, वो इस तरीके से दलीलें मानते दूसरी पार्टियों की। और इस कनेक्शन ने भारतीय जनता पार्टी को पूरी तरह से तार तार कर दिया है कि हर बड़ी घटना के पीछे भाजपा कनेक्शन अब सामने आ ही जाता है। कन्हैया लाल मर्डर केस में भी भारतीय जनता पार्टी का कनेक्शन सामने आ गया है। किस तरीके से इस खबर को लेकर के बवाल मचा हुआ है, एक बार इस रिपोर्ट पर भी नजर डालते हैं। आपको बता दें, भारत भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा से जुड़े इरशाद चेनावाला की तस्वीर जो है वो रियाज के साथ सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। उदयपुर हत्याकांड के पूना वाला नहीं है, चेना वाला है बहन, चेना वाला है, पूना वाला वो पूना वाला है।
पूनावाला पूनावाला।
एक बार इस रिपोर्ट पर नजर डालते हैं। आपको बता दें कि उदयपुर हत्याकांड के मुख्य आरोपी मोहम्मद रियाज अतारी का पॉलिटिकल कनेक्शन सामने आया है। एक तस्वीर में वे भाजपा के कद्दावर नेता गुलाब चंद कटारिया के साथ नजर आ रहा है। एक पुराना पोस्ट भी सामने आया है, इसमें उसने रियाज को भाजपा कार्यकर्ता बताया है। उधर इस पर सियासत भी शुरू हो गई है। कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता पवन खेड़ा ने सवाल उठाया है कि कन्हैया लाल मर्डर का मुख्य आरोपी बीजेपी कार्यकर्ता था, क्या इसी कारण केंद्र ने जल्दबाजी में एनआईए को जांच सौंपी है?
भाजपा अल्पसंख्यक मोर्चा से जुड़े इरशाद चेनावाला और कार्यकर्ता मोहम्मद ताहिर के 2019 में किए गए एक सोशल मीडिया पोस्ट में रियाज दिख रहा है। एक फोटो में इरशाद चेनावाला रियाज को माला पहना रहे हैं। इस बारे में पूछे जाने पर इरशाद चेनावाला ने कहा कि रियाज मक्का मदीना से उम्रा करके लौटा था, तब माला पहनकर उसका स्वागत किया गया था। चेनावाला ने कहा कि रियाज से उसे मोहम्मद ताहिर ने ही मिलवाया था, उसका रियाज से कोई कनेक्शन नहीं है। मोहम्मद ताहिर के बारे में जानकारी जुटाई गई। ताहिर एक कैमरामैन है और बीजेपी सपोर्टर है। उनकी प्रोफाइल फोटो बीजेपी की पगड़ी नजर आ रही है। इसी ताहिर ने अपनी पोस्ट में रियाज को बीजेपी का कार्यकर्ता बता दिया था। ताहिर ने पोस्ट में लिखा, हर दिल अजीज हमारे भाई रियाज अतारी बीजेपी कार्यकर्ता का उम्रा की जियारत के उदयपुर आने पर इस्तकबाल किया गया। अल्लाह रियाज अतारी भाईजान की तमाम दुआओं को कबूल फरमाए, आमीन। ये पोस्ट तहरीर के फेसबुक अकाउंट से 25 नवंबर 2019 को डाली गई थी। इसमें ताहिर और चेनावाला और एक अन्य बीजेपी नेता रियाज को माला पहनाते दिख रहे हैं। वहीं ताहिर से जुड़े कई पोस्ट में रियाज अतारी नाम से फेसबुक अकाउंट मेंशन किया गया है, अगर मगर वे अकाउंट अब दिख नहीं रहा है। आशंका है कि हत्यारों ने वारदात के बाद इस अकाउंट को डिलीट कर दिया है। इसके अलावा ताहिर की 27 अक्टूबर 2019 की एक पोस्ट भी सामने आई। इसमें वह लिख रहा है कि अल्लाह ताला हिंदुस्तान में जो मुसलमानों के हालात खराब हैं उनको तेरे हबूब के वासिले से अच्छा कर। रियाज के साथ फोटो को लेकर प्रतिपक्ष गुलाब चंद कटारिया ने कहा कि अल्पसंख्यक मोर्चे की पुरानी किसी कार्यक्रम में फोटो खींचा होगा। इरशाद चेनावाला अल्पसंख्यक मोर्चा का पुराना कार्यकर्ता है। बाकी इस पूरे मामले में अगर मैं या बीजेपी का कोई भी आदमी अगर जुड़ा हुआ है या गलत है तो उसे सजा मिलनी चाहिए। उधर अजमेर दक्षिण में भाजपा विधायक अनीता भदेल ने रियाज का कांग्रेस से कनेक्शन होने का दावा किया। उनका कहना है कि आरोपी अजमेर में दंगे करना चाहते थे, इसके लिए कई व्हाट्सएप ग्रुप बनाए थे। उन्होंने दावा किया कि आरोपियों के परिवार के लोग कांग्रेस के पदाधिकारी और सदस्य रहे हैं, जिसकी तस्वीरें सामने नहीं आई। पर भारतीय जनता पार्टी से कनेक्शन जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया है, जिसके बाद कोई कांग्रेस पर आरोप तो कोई भाजपा पर, और भाजपा से सबूत साफ तौर पर लोगों के सामने आ चुके हैं। पर आपको बता दें कि इस पर कांग्रेस के राष्ट्रीय पवन खेड़ा ने शनिवार दोपहर दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि कन्हैया लाल की जघन्य हत्या के मुख्य आरोपी रियाज अतारी के साथ भाजपा के दो नेता इरशाद चेनावाला और मोहम्मद ताहिर के संबंधों की तस्वीर अब दुनिया देख चुकी है। यह बात भी सामने आई है कि वे राजस्थान भाजपा के कद्दावर नेता और राज्य के पूर्व गृह मंत्री गुलाब चंद कटारिया के कार्यक्रम में अक्सर भाग लेता था। रियाज की भाजपा की राजस्थान अल्पसंख्यक इकाई की बैठकों में शामिल होने की तस्वीरें भी दुनिया भर के सामने आ चुकी हैं। खेड़ा ने कहा कि फेसबुक पर भाजपा नेता इरशाद चौहान ने 30 नवंबर 2018 और मोहम्मद ताहिर ने 3 फरवरी 2019, 27 अक्टूबर को 2019, 28 नवंबर 2019 और 10 अगस्त 2021 को किए गए पोस्ट के माध्यम से स्पष्ट है कि उदयपुर में दुकानदार कन्हैया लाल की हत्या का आरोपी रियाज केवल भाजपा नेताओं का करीबी ही नहीं रहा, वे भाजपा का सक्रिय सदस्य भी था। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इस केस को एनआईए को देने का स्वागत किया, पर नए तथ्य आने पर यह सवाल उठ रहा है कि क्या केंद्र की सरकार ने इन्हीं कारणों से इस घटना को जल्दबाजी में एनआईए को ट्रांसफर करने का फैसला किया, जिसके चलते अब केंद्र की मोदी सरकार खुद ही रियाज कनेक्शन में सामने हो गई और पूरी तरीके से एक्सपोज हो चुकी है। तो उसके ऊपर गुलाब चंद कटारिया का बयान भी सामने आ रहा है और पूरी भारतीय जनता पार्टी बिलबिला उठी है। रियाज से कनेक्शन की हर एक तस्वीर आप लोगों के साथ साझा करता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।